हेलो स्टुदेंट्स वेलकम तो फिजिक्स भाई जीएसबी तो बच्चो कैसे हो आप सभी आई होप आप सभी ठीक होंगे ओके आज हम करेंगे नुमेरिकल्स बेस्ट ओन ओम स्लो चैप्टर इलेक्रिसिटी प्लास टैन ओके चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट नुमेरिकल को नोट के करते हम वो के पाइंश्यल इफरेंश ओव बेंटरिक गिवन एज फी डी पोटेंश्यल इफरेंश इसको नोट किया जाएगा चैपिटल आई से उसकी वेल्यु है ट्व प्यंट फाइब मिली एम्पीर ऑके मिल्यांपेर इस दा स्मॉल इंट उफ क्रंट इसको सीर में कыш करेंगे 0.2.5 aja कhait Vienna –3 Ampire बच्चों क्या है सब्सक्चा करना है उसकी षाक्या करनी है इससे आप्लाइ करनी इन को सकते हैं değil दिखेंगे अकोर्डिंग तू ओम स्लो वी इस एकल तो आयार कंट फ्लोइंग तो इसको सेट करेंगे फॉर्मुले का अकोर्डिंग तो रिस्टेंस को फाइंड करना है बाई आई तो वैल्यू स्पूर्ट होगी वैल्यू है आपको पास 12 वोल्ट ओके आई की वैल्यू है इस पॉइंट को हटाएंगे तो उपर क्या चला जाएगा 10 ओके शॉलो करते हैं अभी इसको टेक है फाइफ फाइफ पी कट होगे तो नहीं ओके तो अबराल क्या बनेगा हमारे पास ट्वैल्यू जाओ 24 वाइफ इन्टू टैन देश्ट पावर थ्री इसको कैंसल आउट करो तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी पोर पॉइंट इंटू टैन देश्ट पावर त्री रिजिस्टेंस के यूनित रहेंगे ओम ओके तो इसको हम दूसरी इनट में दिश्टेंगे और पॉइंट एट किलो ओम तो बच्चों यह रहेगी हमारे पास रिजिस्टेंस की वैल्यू जो की अन्नौ रिजिस्टेंस है उसकी 4.8 किलो ओम क्या है वैल्यू आ चुके यह थ हमारा फर्स्ट अबीकल अभी हम सेकेंड नुमेरिकल के बारे में डिस्क्रेंगे सेकेंड नुमेरिकल इस हाव मच क्रूंट विल एन एल्लेक्टिक बलब ब्रोग फ्रॉम एक 220 वोल्ट शॉर्स ठीक है प्लाई जो है 220 वोल्त है इस तो हमारे पास जो इप्रमेशन गिवन नेक्स रिजस्टेंस रिजस्टेंस भी गिवन है हमें रिजिस्टेंस केडं hehehe कैपि एन आर ईकल टी तू ओम्सलो क्या इंफ्रमेशन को आएगा वी इस एकल टू आई आर पॉर्मॉला सैट करेंगे क्योंकि हमें क्या करना है आई ओके वी बाई आर वी की वैल्यू क्या है बच्छो 220 वोल्ट आर क्या है आपके पास 1200 ओम जिरो से जिरो को कैंसल आउट करेंगे ओके टूपे कट हो रहा है 11 वाई 60 इसको सोल करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आजेगी अप्रोक्सिमेट प्रूइट से जिरॉपॉइं वोन एक तो यह आदेगा ठूम हमारे पास क्रंट टा यूनिट है एमियर तो यह आदेगा हमारे पास ट्रंठ अक्य next b part is b part में क्या information given है हमें और क्या find करना है b part is how much crunch b part में भी crunch हमें find करना है will an electric heater coil draw from 220 source if the resistance of the heater coil is 100 ohm इस ताइम जो resistance है अभी voltage हमारे पास वो ही है बच्छो voltage की value 220 volt ही given है okay and resistance now change हो चुकी है resistance हो चुकी है reduce capital R से नोट क्या जाएगा resistance is 100 ohm only fine हमें क्या करना है इस बार भी हमने क्या करना है crunch की value को find करना है crunch i की value को क्या करना है find करना है okay तो फिसे according to i are okay so i क्या हो जाएगा i is equal to Vy आर वी की value है आपके पास बिच्छो 220 volt by 100 00 cancel out i की value इस case में क्या जाएगी 2.10 लगा नीचे रूप्ट लग जाएगा 2.2 ampere जब भी आप values लिखोगे current की resistance की voltage की तो यूनिट के साथ लिखोगे बच्छो विदाउट कोई वैल्यू आपने पूट नहीं यह करना है कोई भी answer नहीं लिखना है okay यह compulsory है आप सब्सक्राइब नेक्स थर्ड कोश्चन इस the potential difference between the terminals of an electric heater is 60 volt when it draws a current of 4 ampere from this source जब हमारे पास जो heater है उसके terminal के across यतने potential difference है पी डी potential difference नोट करेंगे capital भी से वो है 60 volt okay and current current की value है उस उसके पास वह है current i is equal to 4 ampere okay तो voltage है current है तो resistance of the resistance find कर सकते हम resistance of heater is equal to क्या आजाएगी बच्चों क्या होता है क्योंकि हम यहां पर लिख देते हैं resistance of heater क्या आएगी वी बाई आई यहां पर रिजन लिख देजिए क्योंकि वी क्या होता है according to ohms लो वी इस इको टो क्या होता है आई आर होता है ओके इसका हमने यहां पर यूज़ क्या है तो वी की value फूट कीज़े फर्स्ट आफ और 60 आई की value क्या है फोर कैंसल आउट करोगे तो हमरे पास value आजाएगी 15 15 ohm यह आ चुकिया resistance of heater ओके आर ओफ heater नेस्ट पाट है इसमें मरे पास what current will the heater draw if the potential difference is increased to 120 volt यहां लिखेंगे what current तो लिख लिजे current flowing through heater when when potential difference is 120 volt okay 120 volt पहले अभी 120 कर दिया गया तो फिर से हम home slow आएंगे okay according to home slow V is equal to I are okay हमें value निकाल लिए क्रांट की तो आई क्या आजएगा V by R okay R क्या है विच्छों हमरे पास R हमारे पास जो पीछे हमने कल्कूट किया वही है क्योंकि हीटर की जो resistance हो चेंज नहीं हो यह प्रैंशिल प्रैंस एंक्रीज करने से यहां पर हम 15 पूट करेंगे वी क्या इस टाइम इस टाम वी हमारे पास 60 से एंक्रीज करके एक क्रांट ओफ 0.2 एंपियर फ्लोज थूए कंड़क्टर ओफ रिजिस्टेंस 4.5 ओम क्या है क्रांट की वैल्यू क्रांट इसको दिनोट किया जाएगा आई के साथ इस एकल टू 0.2 एंपियर ओके एंड रिजिस्टेंस रिजिस्टेंस की वैल्यू जिसको आर से दिनोट किया जाएगा कितनी वैल्यू हम अब पास रिजिस्टेंस इस 4.5 ओम पास लेकरना है पोटेंशियल डिफ्रेंस पी डी जिसको दिनोट किया जाएगा वी जे उसकी वैल्यू हमने क्या करने है पाइंट कर दिया है को कोडिंट व्म्स लो ओम्सलो बी इस इकल टू आई आर ओके वहीं फाइन करना है तो आई की वैल्यू पूट किजिए आई इस जिरो पॉइंट टू इन्टू आर इस पोर पॉइंट फाइव 4.5 तो हमारे पास sensor आ जाएगा इसका दोनों की multiply करेंगे तो 0.9 वोल्ट ओके बच्चो 0.9 वोल्ट यह आ जाएगी हमारे पास V की value तो अब सभी को इसको क्या करना है इस तरह से solve करना है ओके बच्चो तो यह थे numerical हमारे पास ohms law के उपर based chapter electricity class 10 ओके मिलते हैं next वीडियो में जिसके उपर हम discuss करेंगे कि हमारे पास numerical को solve करना है जो की based होंगे resistivity वाले concept के उपर ओके बच्चो